ऐसी कद्दू की सब्ज़ी ना आपने शायद ही कभी जीवन में खाई होगी, इतनी टेस्टी लगती है। तो एक बार घर में बना के देखिए मेरे तरीके से और मेरे वाले सारे के सारे मसाले यूज़ करके सब्ज़ी बहुत ही स्वाद बनती है। सबसे पहले ऑयल में डालने के लिए तड़के के लिए हमने एक चम्मच दाना मेथी का लिया है। दाना मेथी के बिना कद्दू की सब्ज़ी अधूरी है। एक चम्मच राई का लिया है, एक चम्मच कलौंजी का लिया है और इसमें डालेंगे एक चम्मच जीरे का। जीरा डालने के बाद इसमें सौंफ का ऐड कर दिया मैंने एक चम्मच। ये पंच फोरन जो होता है बहुत ही इम्पॉर्टेंट है कद्दू की सब्ज़ी के लिए। एक मैंने छोटा सा तेज पत्ते का और एक दो बड़ी इलायची को खोल के ले लीजिए, जिससे कि उसके दानों का भी फ्लेवर अच्छे से ऑयल में आ जाए। और दो इलायची ली छोटी वाली, उसे भी खोल के लिया और छोटा सा टुकड़ा एकदम दालचीनी का। अब ये जो सारे मसाले हैं इनके साथ दो लौंग भी डाल देते हैं, लौंग का भी अच्छा फ्लेवर आता है। दो मैंने छोटी वाली काली मिर्ची डाल दी है, काली वाली। अब ये सारे के सारे मसाले जो हैं ऑयल में जाएंगे, इसे कहते हैं मोटा मसाला जो हलवाई लोग बना के रख लेते हैं। अब ये मैंने आधा चम्मच हींग का लिया है और वन फोर्थ टीस्पून मैंने लिया काली मिर्ची का और साथ ही के अंदर इसमें डाला मैंने वन फोर्थ टीस्पून सौंठ का पाउडर, ड्राई जिंजर पाउडर। इलायची पाउडर डालेंगे आधी चम्मच और साथ में डाला आधी चम्मच रोस्टेड क्यूमिन पाउडर। साथ में आधी चम्मच मैंने हल्दी पाउडर का डाला है और एक चम्मच मैंने डाला है कोरिएंडर सीड्स का पाउडर, धनिया पाउडर। इसमें मिलाया आधी चम्मच चाट मसाला पाउडर। रेसिपी का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। गरम मसाला आधी चम्मच, रेसिपी का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है कि मैंने इसे कैसे बनाया था। और दो चम्मच मैंने कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर का डाला है, बहुत ही कम तीखा होता है। एक चम्मच नमक डाला है इसके अंदर स्वाद अनुसार और कुटी हुई मैंने मिर्ची डाल दी दो टेबलस्पून, कुटी हुई अदरक डाल दी मैंने डेढ़ टीस्पून और एक टेबलस्पून कसूरी मेथी का भी डाल दिया इसके अंदर साबुत का साबुत। ये टोटल मसाला बनके तैयार हो गया है, इसके अलावा कुछ और ऐड नहीं करेंगे। ये जितना भी टोटल मसाला है कद्दू की सब्जी में जो जाएगा, इसमें हम पानी डाल देंगे एक कप और अच्छे से मिक्स करके मसाले को ना फुला लेंगे। आपने अक्सर बाज़ार में हलवाइयों के हाथ की पूरी खाई होगी, उसके साथ जो आलू की सब्ज़ी और कद्दू की सब्ज़ी देते हैं ना, बिल्कुल वैसा ही टेस्ट आता है इस कद्दू की सब्ज़ी का। इसमें मैंने गुड़ का डाल दिया है। गुड़ जो है बहुत ही टेस्टी लगता है। मैंने आपको चीनी से भी बनाना बनाना ऑलरेडी बताया अपने चैनल पे, आप देख सकते हो नंबर वन पे यूट्यूब पे इसकी रेसिपी चल रही है कद्दू की सब्ज़ी मेरी वाली। तो देखिए ये जो ग्रेवी है बिल्कुल रेडी हो चुकी है, मसाला ऑयल में जाने वाला भी रेडी हो चुका है और जो कद्दू हैं वो भी कट के तैयार हैं। तो कढ़ाई ली हमने, उसमें थ्री टेबलस्पून मैंने मस्टर्ड ऑयल का डाला है, सरसों के तेल का, जिसे अच्छे से तेज़ धुआं आने तक हम गर्म कर लेंगे।
उसमें डालेंगे नमक और थोड़ा सा हींग। उसे डालने से होता यह है कि तेल की जो ओडर है वो कम हो जाती है। अब जो मोटा मसाला बनाया था ना कद्दू की सब्ज़ी के लिए, वो डाल के हल्का सुनहरा होने तक इसे भून लेंगे। ये सबसे फास्ट तरीका बता रही हूँ आपको मैं सब्ज़ी बनाने का, और इससे सब्ज़ी बनती भी बहुत टेस्टी है। बारीक कटा हुआ धनिया डाल देंगे और धनिया डालने के बाद ये जितने भी मसाले ऐड किए हैं इन्हें पकाएंगे और अच्छे से पकाएंगे कि जो ऑयल है, वो जो पानी है वो कम हो जाए। अब इसमें मैंने वन फोर्थ कप इमली का एक्सट्रैक्ट डाल दिया है। कई लोग आम, कच्चा आम अगर सीज़न है तो कच्चा आम भी डाल सकते हैं, लेकिन एक बार इमली से बनाकर देखिए, अलग ही स्वाद आएगा, अलग ही टेस्ट आता है। कैरी वाला कद्दू मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ, बिना कैरी वाला कद्दू भी मैं आपको बता चुकी हूँ, मेरे चैनल पे लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। और ये आज मैंने आपको इमली वाला कद्दू भी बता दिया है, जिसे आप घर में बनाकर देख सकते हैं। इमली बहुत फ़ायदा करती है, तो आप चाहें तो इस तरीके से बनाइए। अब इसमें जो कद्दू है वो मैंने छिलके समेत काटा था और एकदम पतले पतले स्लाइसेस में काटा है। कद्दू जो है जितना अच्छा सब्जी में गलता है ना, उतना ही अच्छा टेस्ट आता है। तो उसके लिए ज़रूरी है कि कद्दू को जितना पतला काटेंगे ना आप, एकदम पतला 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 काटना होता है, उतना ही कद्दू स्वाद बनता है। तीन चीरे लगा के हरी मिर्ची के इसमें डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ढक के पकाएंगे अच्छे से जब तक एकदम सारा का सारा पानी इवेपोरेट नहीं हो जाए और कद्दू बिल्कुल गल ना जाए। कद्दू को ना बिल्कुल हलवे की तरह पकाया जाता है। जी हाँ, बिल्कुल कद्दू इतना पक जाना चाहिए कि जब आप उसे चम्मच से टच करें ना, वो हलवा होना चाहिए। और एक और बात, इसमें से करीब थोड़ा सा पोर्शन कद्दू का ना हम बिल्कुल हलवा कर देंगे ऐसे चम्मच से प्रेस कर कर, ये देखिए, तब जाके बिल्कुल जो बाज़ार में कद्दू की सब्जियां मिलती हैं ना, पराठों के साथ, पूड़ियों के साथ, बिल्कुल वैसी लगेगी ये। बारीक कटे हुए धनिए से गार्निश करके इसे सर्व करेंगे और पूछिए ही मत, बस बनाकर देखिए घर में और मुझे बताइए कि ये आपको कैसी लगी। आपके मेहमान आपसे रेसिपी तो पूछेंगे ही पूछेंगे, गारंटेड। तो मुझे बताना ज़रूर कि कैसी बनी, और अगर आपको वीडियोस अच्छे लगते हैं तो ज़रूर से मेरी रेसिपी ट्राई करिए।